नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका मेरे चैनल वैदिक एस्ट्रोलॉजी में। मैं आचार्य PANKAJSHASTRI आपका अपने चैनल में तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं मीन राशि का मासिक राशिफल जनवरी 2020 को लेकर के क्या विशेष रहेगा मीन राशि के जातकों का इस जनवरी के माह में। इस भचक्र की यह अंतिम राशि के जातकों को किस प्रकार से क्या लाभ अथवा हानि इस जनवरी के माह में मिलने वाला है, कैसी आपकी आय रहने वाली है, स्वास्थ्य में क्या बदलाव देखने को मिलेगा और कार्य क्षेत्र में कैसे उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे, इन तमाम बातों पर हम चर्चा करने वाले हैं। साथ ही बात करेंगे कि मीन राशि के जातकों के लिए जनवरी का माह माह की कौन सी वह तिथियां होंगी जो आपके लिए सर्वश्रेष्ठ तिथियां साबित हो सकती हैं और कौन सी तिथियों में आपको हानि हो सकती है। तो आए प्रारंभ करते हैं। मैं यह राशिफल प्रारंभ करूं उससे पूर्व मैं आपको यह बता दूं कि यह राशिफल चंद्र कुंडली पर आधारित है, अर्थात इसको लग्न कुंडली से न जोड़े। यदि आपकी जन्म पत्रिका में लग्न चाहे कोई सा भी हो, लेकिन चंद्रमा 12 अंक जहां पर लिखा है वहां पर स्थित है, तो आपकी निश्चित रूप से मीन राशि बनती है और यह राशिफल आपके लिए है। तो आइए प्रारंभ करते हैं और सर्वप्रथम एक दृष्टि डालेंगे मीन राशि के जातकों की ग्रह गोचरीय व्यवस्था पर। किस प्रकार से रहने वाली है मीन राशि के जातकों की ग्रह गोचरीय व्यवस्था। मीन राशि का स्वामी देवगुरु बृहस्पति, सूर्य, बुध, शनि, केतु, यह पांच ग्रहों की युति आपके लिए धनुराशिस्थ कर्म स्थान अर्थात दसम स्थान में बनी हुई है। तो वहीं शुक्र मकर राशिस्थ आय स्थान पर स्थित है। मंगल भाग्य स्थान वृश्चिक राशि अपनी स्वयं के राशि में उपस्थित हैं, तो राहु आपके लिए चतुर्थ स्थान मिथुन राशि में स्थित रहने वाले हैं। चंद्रमा की बात बाद में करेंगे। सर्वप्रथम मैं आपको यह बता दूं कि 8 जनवरी को शुक्र अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं और शुक्र जो कि अभी तक आपके लिए आय स्थान मकर राशिस्थ बने थे, वह अब कुंभ राशि में व्यय स्थान पर स्थित हो जाएंगे, अर्थात वहां राशि परिवर्तन कर लेंगे। वहीं 13 जनवरी को बुध अपनी राशि परिवर्तन करेंगे और बुध जो कि अभी तक धनु राशिस्थ थे वह मकर राशि शनि की राशि आय स्थान पर चले जाएंगे। 14 तारीख को वहीं सूर्य राशि परिवर्तन करेंगे और सूर्य भी धनु राशि को छोड़ करके मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे और सूर्य और बुध का बुधादित्य योग आपके लिए आय स्थान पर बनने जा रहा है। वहीं 24 तारीख को शनिदेव राशि परिवर्तन करने वाले हैं और शनिदेव जो कि अभी तक धनु राशिस्थ थे कर्म स्थान में, वह अब आय स्थान अपनी स्वयं की राशि में जाएंगे और सूर्य और बुध के साथ युति बनाएंगे। वहीं 30 तारीख को बुध पुनः राशि परिवर्तन करेंगे और बुध मकर राशि को छोड़ करके कुंभ राशि में विराजमान हो जाएंगे। तो यह तो आपकी ग्रह गोचरीय व्यवस्था रहने वाली है। अब इस ग्रह गोचरीय व्यवस्था के बीच सर्वप्रथम एक दृष्टि डालते हैं मीन राशि के जातकों की स्वास्थ्य पर, किस प्रकार से आपका स्वास्थ्य रहने वाला है इस जनवरी के माह में। तो स्वास्थ्य के लिहाज से देखा जाए तो मीन राशि के जातकों के लिए तथाकथित आप स्वस्थ रहेंगे और आपको किसी भी प्रकार की तकलीफ, बहुत अत्यधिक दिक्कतें नहीं होंगी इस जनवरी के माह में, जो कि मीन राशि के जातकों के लिए बहुत ही सुखद और शुभ समाचार है। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। हालांकि छोटी मोटी दिक्कतें जैसे मौसम से संबंधित दिक्कतें हों या थोड़ी बहुत गैस की प्रॉब्लम हो इत्यादि आपको थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है, लेकिन बहुत हद तक आपकी जन्म पत्रिका में कोई विशेष ऐसी युति नहीं बनी ग्रहों की जिससे आपको बहुत बड़ी दिक्कत हो। अर्थात स्वास्थ्य के लिहाज से आपके लिए बहुत ही अच्छा यह माह रहने वाला है। लेकिन राहु चतुर्थ स्थान में स्थित है, वहीं शनि केतु और वहां वहां पर सूर्य और केतु, गुरु और केतु इत्यादि ग्रहों की युति बनी हुई है, तो यहाँ थोड़ी बहुत दिक्कतें आपके पेरेंट्स को हो सकती है। चतुर्थ स्थान मातृ स्थान होता है, जबकि दसम स्थान पितृ स्थान होता है, तो माता पिता के स्वास्थ्य में यहाँ पर थोड़ा बहुत दिक्कतें हो सकती हैं और घरेलू उलझनों के कारण आपका मन थोड़ा चिंतित हो सकता है, अर्थात डिप्रेशन का शिकार आप हो सकते हैं। तो ऐसी कोई भी स्थिति हो तो आपको पूर्णतः डटकर इसका सामना करना चाहिए और किसी भी परिस्थिति से घबराना नहीं चाहिए। बात आपके कार्य क्षेत्र की की जाए तो कार्य क्षेत्र के स्वामी देवगुरु बृहस्पति बनते हैं, जो कि वहीं पर स्थित हैं। वहीं पर सूर्य और बुध का बुधादित्य योग, गुरु बुध का बहुत ही सुंदर योग बना है। वहीं शनि और केतु का श्रापित योग भी बना है और केतु गुरु का चांडाल योग, लेकिन केतु और गुरु का इतना क्रूर प्रभाव देखने को नहीं मिलता जितना कि गुरु और राहु का देखने को मिलता है। तो कार्य क्षेत्र में आपको मिश्रित फलदायी रहने वाला है, सम आपका कार्य रहेगा। हालांकि माह के प्रारंभ में आपको बहुत ही उत्साह रहेगा और बहुत ही उत्साह के साथ आप कार्य करेंगे। किसी कार्यों में आपको किसी न किसी कार्य में सिद्धि भी अर्थात सफलता भी प्राप्त होगी। और वहीं मंगल जो आपका भाग्य स्थान में है, यह आपके कुछ सपने साकार करेगा। तो कार्य क्षेत्र में आपको एक नई ऊर्जा मिलने वाली है। बड़े-बड़े किसी न किसी बड़े पद पर बैठे हुए व्यक्ति से आपकी मुलाकात हो सकती है और आप कहीं ना कहीं एक निश्चित रूप से किसी अभी तक यदि आप अपने कार्य क्षेत्र को लेकर के कंफ्यूज हैं तो अब आपको कहीं ना कहीं एक निश्चित रूप से एक फील्ड मिलने की आपके लिए संभावनाएं बन रही हैं, तो आपका कार्य क्षेत्र भी अच्छा रहेगा। मासांत में आपको।
कार्य क्षेत्र को लेकर के सराहना मिल सकती है, अर्थात कोई ना कोई आपकी तारीफ कर सकता है और कहीं से आपको मान सम्मान की प्राप्ति भी हो सकती है। वहीं आय की बात की जाए तो मीन राशि के जातकों के लिए आय संबंधित भी यह माह मिश्रित फलदायी रहने वाला है, कुछ हद तक बहुत शुभ रहने वाला है। 8 जनवरी तक यहाँ पर शुक्र है और शुक्र यानी लक्ष्मी साक्षात यहीं पर स्थित है। तो जनवरी का जो प्रथम सप्ताह है इसमें आपको आय से संबंधित कोई तकलीफ नहीं होगी, लेकिन बाद में शुक्र राशि परिवर्तन करेंगे, यहाँ पर बुध और सूर्य का आगमन होगा, तो बुध आदित्य योग भी आय के लिए अच्छा रहता है। और शुक्र व्यय स्थान में जाएंगे, लेकिन शुक्र मात्र एक ऐसे ग्रह हैं मित्रों जिनको व्यय का दोष नहीं लगता है, तो बहुत हद तक आपके लिए आय के लिए भी बहुत ही अच्छा यह माह रहने वाला है। 24 तारीख के बाद शनि राशि परिवर्तन करेंगे और शनि का राशि परिवर्तन को लेकर के मैंने वीडियो बना रखा है जो आपके एंड स्क्रीन पर मैं इसको लगा कर दे दूंगा, तो आप उसको जरूर देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पर जब शनि राशि परिवर्तन करेंगे तो उनकी स्वयं की राशि होगी और फलस्वरूप जो जातक लॉ से संबंधित कार्य में जुड़े हुए हैं, वाहन इत्यादि के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, किसी विशेष फैक्ट्री इत्यादि से जुड़े हुए हैं, उनके लिए धन लाभ की स्थितियां बनती हुई नजर आ रही हैं, जो कि अगले ढाई साल तक शनिदेव यहीं पर स्थित रहने वाले हैं। तो मीन राशि के जातकों के लिए धन लाभ की स्थितियां बन रही हैं। अब बात चंद्रमा की करें तो मित्रों, चंद्रमा बहुत ही गतिशील ग्रह है। यह दो से सवा दो दिन के भीतर अपनी राशि परिवर्तन कर देते हैं। चंद्रमा जब शुभ ग्रहों के साथ होते हैं तो उनमें अत्यंत शुभता होती है, लेकिन जब चंद्रमा क्रूर ग्रहों के साथ होते हैं, पापी ग्रहों के साथ होते हैं, 6, 8, 12 से अपना संबंध बना लेते हैं, तो तब हमें थोड़ी बहुत दिक्कतें होती हैं और फलस्वरूप एक माह के भीतर चाहे हमारे हों या आपके, 6 से 8 दिवस ऐसे होते हैं जब हमें मानसिक चिंता, अज्ञात भय, किसी न किसी प्रकार के हानि के संकेत, किसी न किसी प्रकार के हानि भी हो जाना इत्यादि रूप से देखने को मिलता है। तो वही तिथियां मैं आपको बताने वाला हूं, लेकिन उससे पूर्व बताऊंगा मीन राशि के जातकों के लिए शुभ तिथियां। तो तारीख 2, 3, 6, 7, 11, 12, 19, 20, 24, 29 और 30 जनवरी मीन राशि के जातकों के लिए बहुत ही लाभदायक तिथियां रहेंगी। इन तिथियों में आप कहीं ना कहीं से लाभ प्राप्त कर सकते हैं। तो वहीं तिथियां 9, 10, 13, 14, 17, 18, 22, 23, 26 और 27 जनवरी को मीन राशि के जातकों को विशेष रूप से सावधान और सतर्क रहने की आवश्यकता है, जिससे आपको किसी भी हानि का शिकार न होना पड़े। तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामना करते हैं। नमस्कार। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगे तो इसको शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही मीन राशि के सभी जातकों को आंग्ल नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। परमपिता परमात्मा इस वर्ष में आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करें, यही हम शुभकामनाएं आपको देते हैं।